तुछ है लो दोस्तों कैसे है आप सब स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर तूपिक किसे नेटवर्किंग डिवाइस इस कौन-कौन से उनके बारे में पड़ेंगे पर्स्ट नेटवर्किंग डिवाइस इसके बारे में पढ़ेंगे हम हब second switch hub and switch are both are same but switch is better than hub कैसे बैटर है उसके बार में हम आगे पड़ेंगे third one is router fourth bridge gateway router and repeater और भी कही networking device है जैसे NIC हो गए आपका किसी भी network को समझने से पहले हमें यह networking devices के बारे में जानना बहुत जरूरी है जब तक हम इन networking devices के बारे में नहीं जान सकते तब तक हम किसी भी network को ना तो establish कर पाएंगे ना तो उसके बारे में बैट बता पाएंगे कि यह और सब्सक्राइब करते होएं तो इसलिए हम one by one लेंगे फर्स्ट हम लेंगे हब को अब हब के बारे में जानेगी कि हब क्या है हम इस बैसिकली मल्टी पोर्ट रूपीटर है एक मल्टी पोर्ट रूपीटर क्या करता है कि किसी भी चीज़ को जैसे सिगनल को जैसे बहुत सब्सक्राइब आप देखा होगा की टावर लगें हमारे चाहां सेलफ़ून के तो हर एरिय के हिसाव से लगवा हो जैसे एक टा और आपको सिग्नल जो है 6 किलोमेटर के बाद में देना है तो उसके लिए आपको नेक्स्ट टावर जो है वो लगाना पड़ेगा ताकि जो आपका सिग्नल है वह आपको उसको एंप्लिफाइग कर दे पर हब जो है वह है नहीं करता अब क्या करता है सिग्नल को डाटा आ रह समझ है म ng madeach would حroti मोंटी फोर्ट होते हैं मलटीफ पॉर्ट होते हैं तूर्ड हमें सिंगल हम भीटा एक सिंगल को मानेंगे यह यहांट नोट केके नाड में फिल्ट्र डाटा उसका यह का मिब यह काम नहीं है कि वह यरटा करता है ऊसीँ दाटा बेरीं कोंप्योंटर खेम बढ़नेट बेस्ट डिवा इसे कुठने रिट रिट नहीं हरा उसको जैसे डाटा मिलेगा वह उसी का बैसा डाटा ब्रोड़कॉस्ट परतै ला 중 अब क्या करना हब में एक डॉबा को होता है जो आगे पढ़ते हैं अगे अब डॉन आट है इंटलिएंस तू फाइंड पाथ उसको यह पता नहीं कि भई किसको बेजना है आप वह बेस्ट पाथ को नहीं डिसाइड कर पाता है फाट डाटर पाकिट पैकिट सब इनिश एफिशेंस जैसे मालों कि मैंने डाटर बेजना है था यह अब क्या करता है कि हम प्रक्ट को भी डाटर बेज देगा और चितने भी पोट उसमें लगे होंगे उन सब को डाटर बेज देगा वो कि हब कंप्यूटर बन से कंप्यूटर थी को सिर्फ नहीं बेदेगा सब को कर देगा उसका यह ड्रॉब आके अब जब उसके बाद पहुंचता है तो इस कॉपी तुर्फ वह बात आगी वह बताया था वपर रपीटर के बारे में कि वह क्या करता है कि जैसे उसके अधे जैसे हाई बहुत जादा लेंथ है अंडिस की उसलेंथ को बीच में एक हब लगा देंगे हम क्या करेगा सिगनल को कॉपी करेगा और रिजनेट करेगा अग्सिट्रेंट करेगा सिगनल की स्टेंथ और बहुक्त तो वह पहुंच जाय है तो जब उसके पास पहुंच कि शमता नहीं हो क्या करता है कि बैसे पाकिट उसके पास पहुंचा रोसने बोई वाकिट ब्रॉड कास्ट कर दिया सभी को एंड लेस्स कंप्लिकेटर उसमें ज्यादा कंप्लिकेशी भी नहीं है क्योंकि हब में सिर्पोर्ट दिये होते हैं और लगाओ और वह सब्सक्राइ ओनले पाकिशन लेन लेंड सेग्मेंट हब जो है वो ले मोस्तली यह युज्ट होता है फोलेंस और सेगमेंट रॉस होते हैं यो था प्रपैसरा वहना को पृटुपलेक्स लागवोट दुपलेक्स का मतलब कि जैसे हमने वाकी टाकी है सब्सक्राइब कोई करनी है ऊसके टॉक्ष करते हैं तो प्रेस करते ही उसकायगा उसका एंड होगा वो ब्लॉक कर देगा उसको ठ्रांस्मिट्रंड जो है वो रिले कर देगा उस्ट्रांस्मॆ फे entrance सब्सक्राइब कर रहा हूं उसी टाइम पर जो रसीवर है वो मेरे से बात नहीं कर सकता जैसे फोन पर होता है कि दोनों एंड पर सेम टाइम पर दोनों दोनों बात कर सकते हैं उसको बोलते हैं इसे अपर में वह पूपने क्या है कि वह एक टाइम पर उसका तो इसक नहीं हो पाएगा सबस्ते हैंaat आफट प्लेक्स है जैसे यह हब है हब बैस्ट एक्जेंपल अब हम इसमें चार पैसे पांच पॉर्ड दी होए जैसे तो इसे तो कंप्टर बन जोड़ेंगे दो त्री फॉर फाइव कंप्टर बन में जो डाटा आएगा ना वह अगर कंप्टर करेगा और इसको सभी करते है और रीजनेट कर देता है इसको और ब्रोड़कास्ट उसको सभी को ब्रोड़कास्ट करते है सब्सक्राइब तो कंप्टर बन ने एक डाटा बेजना था यह डाटा इसमें चला गया हमें उसके बाद वह रही है रही है अगर यह एक डाटा सभी को बेज रहा है तो ट्राफिक भी ज़्यादा रहेगा इसमें तो इसमें क्या होगा कि slow processing रहेगी bandwidth slow रहेगी तो यह कुछ पॉइंट आप लेख सकते हो जैसे लोग बैंडबिट है हाई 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 ट्राफिक है इन सेक्योर है तो यह कप काफी पॉइंट आप लिख सकते हैं आगे देखते हैं कि आगे आगे हैं हब हब कि क्या है टाइप से आगे है टाइप अगव है अगव है टाइप क्या है पैसी वह क्या है और इंटैलियंट हब क्याइस के बारे में आगे पढ़ते हैं एक याज़ यहूज फॉर कॉनुक्शन बरिटून बेरी डवाइस जैसे हाँ काम करता है तो यह उन्हां डवाइस के बीच में इसे नोट की बीच में connection के काम करते है यह एक अइसा आपनी एक पावर स्प्लाई होती है जो क्या करता है clean boost and relay the signal along the network ग्रेंग तो सिंगनल को रिकशीब करेगा क्लीन करेगा बुस्ट करेगा रिले करतेगा यह अधिज थे एक्टिव हब का काम अधिशर जूश्ट स्टेंड़ मैक्सिम डिस्टेंट सब्सक्राइब मुस्टित विति जैसे हब काम करते हैं अधर जैसे नोट्स की जो करने लीए उसने क्या किया हब का यूज किया और यह यहां कर सकते कोई को ईहसे कर सकते हैं सब्सक्राइब करना एक्टीफ के समझ रहा एक्टी हग से था क्या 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 काम है तो क्रूनेक्शन प्रोबाइट करना वेरी स्वाइस को और अप्टीफ का खुद का पावर सप्लाइब होता है वह्म होता है जब वेडियर क्रता है की अर्य सिग्नल को क्लीन करते हैं को पूस्त करते हैं और उसको रिले करते हैं । to extend the maximum distance between the nodes यहां पर maximum distance होता है उसको स्क्राइब करने लिए लिए देज होता है यह समझेक्टिव प्रसिव क्या लगता है पैसी अपक्याइट इस यूज़ फार इसक्रेटिंग अधिक उसको भी हब वह बूर्ट डिवाइस इस बैसे को ने जोडने के काम आता है इस दाएप सेट पावर स्प्लाई फांट अटि लेता है अठीव पावराइस में फोडे पावरसिंग क्लीट करत था एक्टिव उसमें के french और यह जुक्त चलने के लिए क्लीन क्या करेंगा यंज करेंगा पावर्सप्लाई लेका एक्टिव अगग से पर इस सिगनल को क्लीन Settings क् describe यहां पर नोट की लेंथ ज्यादा होती है बहां एक्टिव हब यूज ओता था और बहुत क्या करेंगा पैसीव हब को यूज नहीं करेंगे जब मैक्सिव लेंथ हमने बढ़ा नहीं है तो हम उसमा में पैसी हब का यूज नहीं करेंगे इसमें था प्रेटिव में क्या था कि सिग्नल को कापी करता था बीट बाइवेट एंड रिजनेट तूद और उरिजनल स्टेंथ में तुनबाट कर लेता और कापी करके रिजनेट करता था कि मतले समझ लो कि आपकी एक्टि पैसी में डिफरेंट चेही है कि क्या करता है पावर सप्लाइब टा एक्टीव से ना तो बाकी उसके जगाथ सिर्फ क्या करता है कि जोड़ने के चाम आता है और यह फाप अब से बट लेइन बूस्टिंग नहीं करेगा maximum length को बढ़ाने में काम नहीं आता हो और क्या करता है बस relay करता है सिग्नल को क्या करता है रिले को देगा और copy भी नहीं करेगा रिजनेटा भी नहीं करेगा ये होगा पैसिव प्रतेमाकी एस इति मुल्ड़कि एक्टि जो स्थी फट्रम पैसिव जो आपक्टि आपका अपोजित थे अब आगे देखेंगें इंटलिय स्याब हुआ इंटलियेंट हब जो है वह वह आक्टिव से भी बैकर रहे है एट इस और सब्सक्राइब करता है इसकी खुद की पावर सब्सक्राइब करता है और पर क्लीन करता है बूस्ट करता है रिले कर देता है सिगनल को सब्सक्राइब करता है सिगनल को बड़ाने के लिए काम आ सकता है इसकी क्या करता है कॉपी करता है सिगनल को बड़ाने करते हैं इसमें सिर्फ यह difference है इस हब्सक्राइब करता है कि नैटवर्क को मैंने करता और क्या करता है कि पाच सेलेक्षण में बोहर्प करता है बस प्यास सेलेक्ष्ण देखता कि कॉन सा डाटा किस बात से बेजना है मुझे वह सब देखता है आप माझलो कि चलिख से मैं आघर्ट्प करते नेडवर्क और पाथ सेलेक्शन के लिए यूज के जाते हैं बाकि दोनों में कोई ट्फेंस नहीं है पैसिवह जो है वह एक्टिफ का अपूजित है और एक्टिव को डोनों से सेम है इस इस बट इंटलियेंट हब यह है वो मैनेज करते हैं नेटवर्क और पार सेलेक्शन के लिए जाना जाता है इन दोनों में यह डिफरेंट्स है फैंक्स इस फार वाचिक माई वीडियो है आज हमने अभ टॉपिक कबर किया next वीडियो में स्विच करें यह ताकि वीडियो भी लंबी ना और का मौशी जल्दी समझा भी वीडियो को देखके बोर्ना ओर हिसलिए हम् Um papier की सिंगल ऌपईक죠 को डेली लेंगे वोके ब्रेंड्स थैंक यू थैंक यू सो मुच पर वाचिंग मैं वीडियो जैहिन जैवारत